हाई दोस्तों मैं हूँ असरफ जैसे कि आप देख सकते हैं यह टाटा मेजिक है इसमें स्टार्टिंग प्रोब्लम का इस्यू है बहुत से मेकनिक भायों को यह कन्फूजन रहता है जो कि पॉंप का काम करना पड़ेगा या इंजन का या हेट का तो दोस्तों इसमें आप का काम करेंगे या इंजन का काम करेंगे या हेट का या सिल्प का स्टार्ट मार के दिखाता हूं दोस्तों देखते रहिए हाल यही है दोस्तों धक्के से तो स्टार्ट हो जाता है मगर से स्टार्ट नहीं होता तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया था आप 100% स्यूर हो जाए अपका हाड है या लूज है इससे यह पता चलेगा आपको आप इंजन खोलेंगे या हेट खोलेंगे या हाइप्रेशर पॉंप खोलेंगे या डीजे लाइन लेकिन इसके पहले मैंने फ्यूल लाइन चिप कर चुगा और एक बात दोस्तना जो पॉंप में एक इगनेशन आता है या नहीं आता है उसे भी देखेंगे अगर पॉंप का काम होगा या हेट का काम होगा या इंजन का बहुत ज्यादा कंफूजन लगा रहता है लेकिन आप वीडियो देखते जाएए आप पूरा 100% समझ जाएंगे किस चीज की कमी से स्टार्ट नहीं हो रहा है तो जैसे कि अब देख सकते हैं मैंने हीटर प्लक चेक कर रहा हूँ टाइमर से करेंट भी बराबर जा रहा है यानि कि हीटर टाइमर भी ओके है अब देखता हूँ हीटर प्लक सही है या कट गया अगर एक भी हीटर प्लक कट जाएगा तब भी स्टार्ट नहीं होगा तो दोस्तों हमने देखा EC pump सही है और fuel line भी सही है पहला और दूसरा ignition pulse भी सही है और तीसरा heater timer का current भी सही है और heater plug भी 2 का 2 सही है अब चलते हैं चौथे step के तरफ दोस्तों आप देख सकते हैं self तो okay है अब self लगा के देखता हूँ दोस्तों आपने देखा self और battery perfect है अब engine back compressor है या नहीं है उसे दिखाता हूँ दोस्तों engine भी back compressor नहीं है अब इसका last रह चेकप टेपिट जी हां दोस्तों टेपिट अगर टेपिट रॉंग होगा तब भी start नहीं होगा लेकिन self जैसे घुमा रहा है उससे यह लगता है टेपिट सही होगा यह देखो दोस्तों टेपिट भी सही है मतलब guide चार का चार घुम रहा है अगर guide घुमेगा तो head भी सही यानि के ना engine खोलना पड़ेगा ना head खोलना पड़ेगा और ना ही fuel line खोलना पड़ेगा सब बराबर है self भी बराबर है engine भी बराबर है लेकिन problem क्या है अब आके अट पर्फेक्ट है बात high pressure pump में जिहां दोस्तों इसका high pressure pump ही खराब है यह दोखो दोस्तों compressor किना हाड़ है यानि के मैं range से घुमाने की कोसिस कर रहा हूं वो बैक मार रहा है यानि के engine का compressor भी बराबर है perfect है लेकिन अब जो बची हो रहा high pressure pump अब हम इसका high pressure pump खोलेंगे क्योंक पर्फेक्ट है लेकिन और एक बात दोस्तों रुक रुको पहले timing चेक कर देता हूं क्योंकि अगर high pressure pump का timing एक घाटी भी अगर लूज होगा तब भी ऐसा हो सकता है तो हम pump का timing पहले चेक करते हैं वो बराबर है या नहीं है उसके बाद last 100% high pressure pump ही खराब होगा दोस्तों timing भी okay है मैंने crank lock करके pump का timing lock किया और यहां पे आप game का cut भी देख सकते हैं यानि के game का timing भी okay है यह देखो दोस्तों game का timing भी perfect है अब सिर्फ इसका high pressure pump का काम करना पड़ेगा और कुछ नहीं दोस्तों दोस्तों और एक तरीका है high pressure pump खराब है या नहीं है जानने का nozzle pipe खोल क कि नुजल pipe में उंगली लगा कि आप देखेंगे कितना तीजी से डीजल निकल रहा है लेकिन यह तरीका ज्यादा कारगर नहीं है आप लेकिन स्टेप बाई स्टेप ही follow करेंगे तो आप बारी की से समझ पाएंगे pump खराब है या हेट खराब है या इंजन खराब है या ड लाइन क्लियर अम इसके बाद कोई भी लाइन नहीं बसता कोई भी स्टेप नहीं बसता जिसे हम चेक करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने फ्राइवील लॉग कर दिया आप पॉंप का नट खोल रहा हूं और उसके बाद किम का नट भी पूरा का पुरा क्षोलना दोस्तों ये है मेरा देशी जुगार पॉंप का पॉलर पॉंप से पॉली निकालने में सोहलेत मिलती है बिना पॉंप को कोई नुक्सान पहुंचाए तो दोस्तों इस तरह पॉलर लगा के पॉंप को निकाल दूँगा और डीजेल हाउस ले जाओंगा ओके दोस्तों इस तरह पॉलर लगा दूँगा लगा देने के बाद जो बड़ा बाला बोल्ट है उसे स्पेनर से टाइट मार दूँगा टाइट मारने के बाद ये देखो दोस्तों ये लूज हो गया लूज हो जाने का अब मैं केम का बोल्ट निकाल के केम का पिनियन जो है उसे बाहर निकाल दूँगा ओके बाहर निकालने के वाद हाइप्रेसर पॉंप का जो पुली है उसे भी निकाल दूँगा यह देखो दोस्तों इसमें जो 13 mm का बोल्ट मैंने लगाया हूँ वो कितना अंदर तक घुसा है दोस्तों हाई प्रेसर पॉंप खोलने में पुल्ली निकालना पहला काम उसके बद रिटेन पाइप उसका नोजेल पाइप उसके बाद पॉंप के बेस का बोल्ट नट तीन नट है सामने के तरफ और पीछे तरफ चार नट पे हाई-प्रेसर पॉंप टाइट होके रहता है अब उसका रिटन पाइप एक्सिलेटर वेर और मेन पाइप इसे खोलने का नोजल पाइप निकाल दूगा दोस्तों ये पेसल टूल्स है इसमें कॉंजिस्टेड एरिया का नट खोलने में बहुत आसानी होगी दोस्तों जैसे कि आपने देखा हाई-प्रेसर पॉंप खुल चुका है और नोजल भी खुल चुका है अब जाएंगे डीजल हाउस दोस्तों हाई-प्रेसर पॉंप को पहले मैंने टेस्ट करवाया और उससे ये पता चला इस पे फ्यूल सप्लाई सही से नहीं दे रहा था जिस वज़े से स्टार्ट नहीं हो रहा था मतलब कि स्टार्टिंग फ्यूल बहुत लोग आ रहा था दोस्तों अब हमारा हाई-प्रेसर पॉंप काम होके रेडी हो चुका है अब फाइनली मसीन पे टेस्ट होगा और फिटिंग के लिए तैयार और इसमें 4,700 के आसपास खर्चा आया दोस्तों पॉंप और नोजेल डीजेल हाउस से काम होके आ चुका है आप करते हैं फिटिंग और स्टार्ट मारते हैं नोजेल का वासर लगा हुआ है लगाने की कोई जरूत नहीं दोस्तों वीडियो पसन आया तो लाइक करो ऐसे वीडियो चाहे तो सस्क्राइब करो अभी भी मन में कोई डाउट है आटो मोबाइल से रिलेटेट मुझे कमेंट करो मैं इसका रिप्लाइज जरूर दूँगा चावी स्विच अन करो अब पॉंप को करेंट आता कही नहीं देख लेंगे और में पॉंट रहा दोस्तों अगर हम पॉंप वह से ही लागा के टाइमिंग करके अगर सेल्प लागाएंगे तो बैटरी जल्दी से डाउन हो जागा तो हम इगनेशन में करेंट देखके में प आप ने देखा इस तरह से हाइप प्रेशर पॉंप का जो यार है नोजल पाइप के रास्ते मैंने पुली घुमा घुमा के अच्छी तरह निकाल दिया आप करते हैं स्टार्ट दोस्तों आपने देखा स्टार्टिंग कितना पर्फेक्ट हो गया पुला हाफ राउंड में स्टार्ट आप फिर और एक बर मार के दिखाता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करो ऐसा वीडियो चाहिए तो सस्क्राइब करो अभी भी मन में कोई डाउट है आटोमोबाल से रिलेटेड मुझे कमेट करो मैं इसका रिप्लाइज जरूर दोंगा और एक बर मार के श्टार्ट दिखाता हूँ दोस्तों अमीर है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो सस्क्राइब करो अगर पहले से सस्क्राइब तर हो चुके है तो लाइक करो एंस पर वाचिप